आइए दोफो अब आपको बताता हूँ कि आप direct कैसे बता सकते हैं कि ये दो structures iso-structural है या नहीं NEET और J में बहुत ही famous सवाल है या, NEET में तो मैदों जी हर बार ही आता है iso-structural बताएं, iso-electronic species बताएं, iso-electronicnik हम discuss कर चुक है तो बहुत ही असान थे हर कोई calculate कर सकता है this iso-structural मतलब जिसका structure same है वो आई so structure ले यह बताएंगे आप direct hybridization कैसे बताएंगे hybridization है कैसे पहला अगर hybridization same रहा hybridization क्या रहा same and number of lone pairs भी क्या हो नंबर ओफ लोन पेर्स भी सेम हो तब वो दोनों स्पीसिज आईसो स्ट्रक्टर हुई कैसे हाइवर्ड एज़ेशन जैसे माल लेजिए अपने पास ओएच्टू का एक्जामपल है एच्टू माली जी यहाँ पर दो लोन पेर हैं यहाँ पर आप ओसी एल टू लेले में सक्क क्या पर पड़ने हैं यहाँ पर सेंट्रल एक्टम पर देखें दो बॉन्ड दो लोन पेर यानि की हाईवर्ड एज़ेशन देखें आप SP3 की है दो लोन पेर के साथ SP3 है किसके साथ दो लोन पेर के साथ यहाँ भी SP3 है एक और एक दो लोन पेर के साथ मतलब यह दोनों क्या है आईसो स्ट्रॉक्ट्रल है क्या रहे होंगे जी आईसो स्ट्रॉक्ट्रल अब अगर हाइबर्डेजिसन सेम आ जाए तो फिर कैसे बताओगे यही लफड़ा था यही लफड़ा इसे लफड़े में फसते है दूसरी बात यह आपको ध्यान रखनी मोस्ट इंपोर्टेंट है क्योंकि यह तो हर कोई कर लेगा यह मोस्ट इंपोर्टेंट है अगर हाइबर्डेजिसन क्या हो हाइबर्डेजिसन नोट सेम अगर हाइबर्डेजिसन सेम ना आए तो ऐसे केस में किस केस को consider करेंगे डिरेक्ट बताता हूँ देखो पहला क्या देखें अगर एक की hybridization SP है और दूसरे की hybridization SP 3D है किस के साथ 3 loan pair के साथ तब वो दोनों क्या होंगे ISO structural कैसे example लेते हैं SP का example मान लेजिए आपने लिया CO2 यह रहाजी CO2 sigma bond count करते एक और दो सिगमा यानि कि SP और shape कैसी रही होगी इसकी रही होगी जी linear ठीक है जी SP 3D with 3 loan pair यह क्या मामला है देखो I3 negative structure आपने देखा होगा सब भी लोग जानते हैं और हम discuss भी कर चुके हैं यहाँ पे देखें इस I को देखें जो central atom 20 वाड आई count करें पहले steric number 1,2,3,4,5 5 steric number तो क्या होगा SP 3D अब loan pair 1,2,3 और 3 loan pair आए थे तो यह देखें यह भी क्या shape आई है यह भी shape आई है जी linear यानि कि आप directly यहाँ से देख सकते हैं hybridization same वाला मामला number of loan pair same है तब भी ISO structural है अगर hybridization same नहीं है या hybridization different लिख सकते हैं यहाँ पे hybridization अगर क्या मिले आपको different मिले तब यह लफडा आया यह पहला था इसके साथ एक और चीज थी यह इसमें एक part और hybridization different क्या हो सकता है अगर आपके पास sp3 वाली चीज है जिसके पास दो loan pair थी और एक चीज थी आपके पास sp2 जिसके पास एक loan pair था क्या था एक loan pair वो भी ISO structural रहे होगी example देखते है examples क्या रहे होगी इनके examples sp3 sp3 वाला simple ले लेते हैं वही जो हमने अभी discuss किया यहाँ पर लिख लो h यहाँ पर लिख लो h ठीक है जी bent से बोल सकते हैं आप इसे यहाँ पर ले sn यहाँ पर c l और यहाँ पर c l loan pair एक carbon family का है outer motion में 4 ही electron होते हैं तो यहाँ पर देखे hybridization sn की इस वाले case में sp2 और loan pair 1 loan pair आया है और यहाँ पर देखे sp3 hybridization और loan pair क्या हैं दो loan pair हैं और आपको structure दिख रहा होगा structure दोनों के same है यानि कि अब आप confusion नहीं होंगे hybridization same हो number of loan pair same हो मतलब वो ISO structure बिसी से दोनों के structure same मिलेंगे अगर hybridization different है तो चेक करें अप sp के साथ sp3d वाला हो लेकिन sp3d वाले के साथ three loan pair हो ध्यान रखे तब भी होगा या फिर दूसरी condition sp3 दो loan pair के साथ हो और sp1 loan pair के साथ हो तब भी वो species क्या रही होंगी ISO structure आप बोल रहते हैं कि हमें hybridization निकालना आता है hybridization से ही मामला बन रहा है रहे देखो I think ये बात आपको सौन में आ गई होगी है अब मिलते हैं next trick के साथ next part में तब तक के लिए नमस्कार प्लाव